दोस्तों इस वीडियो में ना कंप्यूटर की सेवन काम आने वाली tips & tricks मैंने आपके साथ शेयर की हैं, जिनका अगर आप यूज करोगे ना तो डेफिनेटली स्मार्ट computer user बनोगे। तो फटाफट इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे इस नए चैनल deepak TechWorld को सब्सक्राइब कीजिए। मैं हूं दीपक, आपका दोस्त। Let's begin this topic. पहले दोस्तों हम बात करते हैं ट्रिक नंबर वन की। मान लीजिए आप किसी ऑफिस में काम करते हैं और अगले दिन आपको ऑफिस आते ही अपने कंप्यूटर में कोई काम करना है, तो आप रिमाइंडर कैसे सेट करें। इसके लिए आप यूज कीजिए स्टिकी नोट। स्टिकी नोट ही क्यों यूज करना है यह अभी आपको पता चल जाएगा। आपको जाना है स्टार्ट पे, सर्च करना है स्टिकी नोट, ठीक है। यहाँ पे स्टिकी मैंने लिखा तो ऊपर यहाँ पे ऐप आ गई स्टिकी नोट, क्लिक कर दीजिए तो इस तरह का जो है ये स्टिकी नोट ओपन हो जाएगा। नोटपैड की तरह ही दिखाई देगा कुछ, है ना। यहाँ से इसका साइज आप पकड़ के ज़्यादा या कम कर सकते हो। अब यहाँ पे कोई भी नोट आप लिख लीजिए, ठीक है। अब होगा क्या, इसको आप बंद मत कीजिए, बस यहाँ से क्लोज मत कीजिए। जब तक आप इसको क्लोज नहीं करोगे ये डेस्कटॉप पे से नहीं हटेगा। मान लीजिए मैंने यहाँ पे कोई नोट लिख दिया, अपने कंप्यूटर को बंद कर दिया। नेक्स्ट टाइम जब भी मैं कंप्यूटर को ऑन करूंगा ना तो ये स्टिकी नोट यहीं पे इसी जगह पे मुझे मिलेगा। तो आपके सामने एकदम से ये मैसेज दिखेगा आपको, तो आपको याद आ जाएगा कि आपको करना क्या है, है ना। या फिर मान लीजिए आप internet पे कुछ सर्च कर रहे हो और आपको कुछ पॉइंट्स नोट करने की ज़रूरत है, तो आप नोटपैड में, MS Word में मत जाइए, आप ये स्टिकी नोट ओपन कर लीजिए, ठीक है। इन केस आपका कंप्यूटर बंद हो जाए किसी कारण से, तो आप दोबारा कंप्यूटर ऑन करोगे तो जो नोट्स आपने लिख रखे हैं वो आपको डेस्कटॉप पे ही मिलेंगे जब तक आप बंद नहीं करोगे। अगर आपने इसको क्लोज कर दिया तो अब डेस्कटॉप पे नहीं मिलेगा। तो इस तरह से आपको यूज करना है स्टिकी नोट। सेकेंड ट्रिक की हम बात करते हैं स्टेप रिकॉर्डर। मान लीजिए आपको अपने कंप्यूटर में आ, कुछ प्रॉब्लम हो रही है, आप किसी को दिखाना चाह रहे हो, ठीक है, कि ये प्रॉब्लम हो रही है, मैं ऐसे ऐसे ये काम कर रहा हूँ, ये स्टेप्स कर रहा हूँ, तो वो स्टेप्स आप अगर किसी को दिखाना चाहते हो, किसी को भेजना चाहते हो, तो इसके लिए स्टेप रिकॉर्डर आपके काम आएगा। स्टेप रिकॉर्डर कैसे चलाएंगे, सर्च आपको करना है स्टेप रिकॉर्डर, ठीक है। या तो आप सर्च कर लीजिए तो यहाँ पे स्टेप रिकॉर्डर की ऐप आ गई है, या फिर आप कीजिए विंडो बटन के साथ आर प्रेस कर लीजिए। यहाँ से मैंने इसको रिमूव कर दिया। विंडो बटन के साथ आर प्रेस करोगे तो यहाँ पे रन कमांड ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आपको टाइप करना P S R, P S R आप लिख के ओके करोगे तो स्टेप रिकॉर्डर ओपन हो जाएगा। ये इस तरह की इसकी विंडो आएगी, छोटी सी ही है। आपको करना क्या है, स्टार्ट रिकॉर्ड पे क्लिक कर देना है। अब रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गई है और इसको मिनिमाइज कर देना है। अब आप जहां जहां पे क्लिक करोगे ये कंप्यूटर ऑटोमेटिक स्क्रीनशॉट लेके उसके आपके एक फाइल में ऐड कर देगा। देखिए मान लीजिए मैंने स्टार्ट पे क्लिक किया, ठीक है, मैंने यहाँ एक्सेल पे क्लिक किया, एक्सेल ओपन हो जाएगा। इसके बाद मैं एक्सेल में कहीं और क्लिक करूंगा, मैंने इसको फुल स्क्रीन पे क्लिक कर दिया यहाँ पे क्लिक करके। इसके बाद मैंने यहाँ पे मान लीजिए यहाँ से सिलेक्शन किया या कुछ भी किया और मैंने फाइल टैब पे क्लिक किया और यहाँ फिर मोर पे जाके यहाँ पे ऑप्शंस पे क्लिक किया। अब जो जो काम मैंने यहाँ पे किया है, जहाँ जहाँ पे मैंने क्लिक किया है, वो स्क्रीनशॉट्स के साथ एक फाइल में कंप्लीट ऐड हो जाएगा। इसको मैंने अभी बंद कर दिया। अब हम देखते हैं अपने स्टेप रिकॉर्डर में जाके इसको हम स्टॉप कर देंगे, स्टॉप कर देंगे तो हमारे सामने एक कंप्लीट फाइल जनरेट होके आ जाएगी। ये देखिए आगे इसको फुल स्क्रीन पर करके हम देखते हैं। सबसे पहले हमने क्या किया, यहाँ पे क्लिक किया था स्टार्ट पे। इसके बाद हमने, हमारे सामने ये विंडो आई थी, हमने यहाँ एक्सेल पे क्लिक किया था। इसके बाद यहाँ पे देखिए हमने यहाँ पे क्लिक किया था, ठीक है। और इसके बाद आप यहाँ पे देखोगे सीट के अंदर हमने क्लिक किया था, तो यहाँ पे सारे स्टेप्स आपको दिखाई दे जाएंगे कहाँ कहाँ पे आपने क्लिक किया था। ये देखिए यहाँ पे क्लिक किया था, उसके बाद यहाँ पे ऑप्शंस पे क्लिक किया था, ये विंडो आपके सामने आ गई। तो इस तरह से आप स्टेप रिकॉर्डर का यूज कर सकते हो। अब इस फाइल को आप किसी को सेंड भी कर सकते हो। यहाँ पे सेव का ऑप्शन है, इस पे क्लिक कर दीजिए, ये फाइल पूरी आपके कंप्यूटर में सेव हो जाएगी। आप ईमेल से या किसी और माध्यम से इस फाइल को किसी के साथ शेयर कर सकते हो। तो ये स्टेप रिकॉर्डर आपके बहुत काम आ सकता है। ठीक है दोस्तों, आप फोल्डर क्रिएट करने के लिए क्या करते हो, मैं यहाँ पे कंप्यूटर my computer open कर लेता हूँ और मैंने मान लीजिए यहाँ पे आ, कोई फोल्डर ओपन कर लिया, ये फोल्डर ओपन कर लिया। यहाँ पे मुझे कोई फोल्डर क्रिएट करना है, तो फोल्डर क्रिएट करने के लिए आप क्या करते हो, आप करोगे राइट क्लिक, फिर जाओगे न्यू पे और फिर यहाँ पे फोल्डर पे क्लिक करोगे, है ना। तो इसके लिए कुछ क्लिक्स तो आपको करनी पड़ रही है ना। तो ये ये काम अगर हमारा शॉर्टकट की से हो जाए तो कैसा रहेगा, है ना। तो थोड़ा स्मार्ट वर्क कीजिए आप। फोल्डर बनाने के लिए शॉर्टकट की होती है कंट्रोल शिफ्ट एन। आप आपने जो भी लोकेशन सेलेक्ट कर रखी है, चाहे आप डेस्कटॉप पे हो, चाहे आप किसी फोल्डर के अंदर हो, कहीं पे भी हो, आप कंट्रोल शिफ्ट एन प्रेस करोगे तो नया फोल्डर एकदम से आपके स्क्रीन पे बन जाएगा। कंट्रोल शिफ्ट एन, ये देखिए, ठीक है ना। अब यहाँ पे मैं एक चीज और आपको बता देता हूँ, अगली ट्रिक क्या है। डाउनलोड्स में मैं गया, यहाँ पे मेरे पास बहुत सारी फाइल्स हैं, ये देखिए बहुत सारी फाइल्स हैं, ठीक है। अब अगर मान लीजिए मेरे को कुछ फोल्डर्स या कुछ फाइल्स इनमें से सिलेक्ट करनी होंगी, तो हम करेंगे पहले एक पे क्लिक किया, कंट्रोल दबा के रखेंगे मल्टीपल सिलेक्शंस करने के लिए, कंट्रोल दबा के रखेंगे, है ना, तब हम सिलेक्ट करते हैं। ऐसे में अगर बहुत सारी फाइल्स हैं तो कंट्रोल कब तक हम दबा के रखेंगे। तो आप एक काम कीजिए, यहाँ पे आपको दिखाई भी दे रहा होगा कि किसी भी फोल्डर के ऊपर आप देखोगे यहाँ पे चेक बॉक्स बना हुआ है, ये देखिए चेक बॉक्स बना हुआ है। किसी भी फाइल पे आप जाके देख लीजिए चेक बॉक्स बना हुआ है यहाँ पे रहा। तो इससे क्या होगा, कंट्रोल दबा के रखने की आपको कोई जरूरत नहीं है, आप ये चेक बॉक्स को इनेबल कर लीजिए, बस यहाँ पे क्लिक करते जाइए आप, चाहे कोई फाइल है चाहे कोई फोल्डर है कुछ भी है, सभी के ऊपर ये चेक बॉक्स दिखाई देगा, आप बस इस पे क्लिक करते जाइए, फाइल सेलेक्ट होती चली जाएंगी। अब ये चेक बॉक्स आपको इनेबल कैसे करना है, तो आपको जाना होगा कंट्रोल पैनल में, यहाँ पे आपको सर्च करना है कंट्रोल पैनल, ठीक है। कंट्रोल पैनल में हम आ गए। अब यहाँ पे आपको जाना है फाइल एक्सप्लोर ऑप्शंस पे, ठीक है, यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे व्यू पे जाना है और व्यू पे जाने के बाद सबसे नीचे चले जाना है। यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा आपको use check boxes to select items, ये देखिए। तो अभी मैंने यहाँ पे टिक कर रखा था तो चेक बॉक्स दिखाई दे रहा था। आपका यहाँ पे बाय डिफॉल्ट चेक बॉक्स पे टिक नहीं होगा, इसलिए आपको वो चेक बॉक्स दिखाई नहीं दे रहा है। तो यहाँ से इसको इनेबल कर लीजिए और ओके कर दीजिए, काम हो जाएगा। इसके बाद अब हम चलते हैं अगली ट्रिक पे। मैं यहाँ पे गया डेस्कटॉप पे, ठीक है। अब आपने देखा मैंने कंट्रोल पैनल ओपन करने के लिए यहाँ पे टाइप किया कंट्रोल पैनल, फिर मैंने यहाँ पे ऊपर क्लिक किया, है ना। थोड़ा लंबा प्रोसेस हो गया। आप कंट्रोल पैनल ओपन करना चाहते हो, डिस्क मैनेजमेंट ओपन करना चाहते हो, टास्क मैनेजर ओपन करना चाहते हो, तो इसके लिए आपको लॉन्ग प्रोसेस यूज नहीं करना, आपको स्टार्ट पे जाके राइट क्लिक करना है बस। यहाँ पे जाके राइट क्लिक करोगे तो लिस्ट आपको मिल जाएगी। कंट्रोल पैनल यहाँ से आप ओपन कर सकते हो, फाइल एक्सप्लोरर ओपन कर सकते हो, ठीक है, डिवाइस मैनेजर यूज ओपन आप कर सकते हो, पावर ऑप्शंस ओपन कर सकते हो, डिस्क मैनेजमेंट, टास्क मैनेजर, सब कुछ यहाँ से आप ओपन कर सकते हो सिंगल क्लिक से, है ना। तो ये स्मार्ट तरीका आप यूज कीजिए। अगली ट्रिक क्या है देखिए, हम स्टार्ट पे क्लिक करेंगे तो ये इतना बड़ा स्टार्ट मेन्यू हमारे सामने ओपन होता है। अगर आप इसको शॉर्ट करना चाहते हो, छोटा करना चाहते हो, तो यहाँ कॉर्नर्स पे कर्सर लाओगे ना तो ऑप्शन आपको मिल जाता है शॉर्ट करने का। यहाँ पे आप देखिए ये मैंने कितना शॉर्ट कर दिया है, इससे ज़्यादा नहीं होगा, ठीक है ना। ये देखिए, तो इस तरह से आप इस मेन्यू को भी शॉर्ट कर सकते हो, या आपका जो डिफ़ॉल्ट मिलता है वो तो ये इतना मिलता है आपको। अब देखिए मान लीजिए अगली ट्रिक क्या है, आ, आपको कोई सॉफ्टवेयर ओपन करना है अपने इस विंडो 10 पीसी में, तो आपको यहाँ पे तो वो दिखाई नहीं दे रहा, आपको जाना होगा ऑल ऐप्स में, फिर आपको यहाँ से वो जो है सर्च करके उस पर क्लिक करना होगा। बिगिनर्स तो ऐसे ही करते हैं, है ना। बट आप एक काम कर सकते हो, किसी भी सॉफ्टवेयर को यहाँ पे पिन कर सकते हो। पिन करने के लिए क्या करना होगा, मान लीजिए एक्सेल मुझे यहाँ पिन करना है, तो एक्सेल पे हम जाएंगे, यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे पिन टू स्टार्ट का ऑप्शन मिलेगा, क्लिक कर दीजिए तो एक्सेल यहाँ पे पिन हो गया। अब नेक्स्ट टाइम आपको एक्सेल ओपन करना हो तो बस स्टार्ट पे जाना है और यहाँ पे क्लिक कर देना है, एक्सेल आपका ओपन हो जाएगा। अब एक और फास्ट तरीका मैं आपको बता दूं, आपको कोई भी जो है कंप्यूटर में प्रोग्राम ओपन करना है तो खुद की शॉर्टकट की भी आप सेट कर सकते हो। कैसे होगी, आपको कोई प्रोग्राम ओपन करना है, उस पर आप जाइए, राइट क्लिक कीजिए। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको ओपन फाइल लोकेशन पे जाना है। आपने एक बात का ध्यान रखना है, आपको स्टार्ट पे जाना है और यहाँ पे क्लिक करना है, ठीक है ना। यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपकी एप्लीकेशन दिखाई नहीं दे रही है जिसको आप शॉर्टकट की से चलाना चाहते हो, तो ऑल ऐप्स पे जाके आप उसको ओपन कर लीजिए, ठीक है। मान लीजिए एक्सेल के लिए मैं शॉर्टकट सेट करना चाहता हूँ, तो एक्सेल जो है ये आइकन, इस पर राइट क्लिक करेंगे और ओपन फाइल लोकेशन पे हम जाएंगे, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे जो आपको बाय डिफॉल्ट सिलेक्ट मिलेगा आइकन, उस पर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे इसकी प्रॉपर्टीज ओपन करनी है। प्रॉपर्टीज ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको शॉर्टकट टैब पे जाना है और यहाँ पे शॉर्टकट की इसमें क्लिक करना है और यहाँ पे कोई भी शॉर्टकट की आपको प्रेस कर देनी है जिससे आप एक्सेल को ओपन करना चाहते हो। मान लीजिए मैंने शॉर्टकट यहाँ पे टाइप कर दी कंट्रोल शिफ्ट ई, तो यहाँ पे।
कंट्रोल शिफ्ट ई शॉर्टकट की मैंने प्रेस कर दी है। अभी ये शॉर्टकट की प्रेस नहीं हो रही है, आप कोई दूसरी आप शॉर्टकट की सेट कर लीजिए। मान लीजिए कंट्रोल ऑल्ट ई मैंने प्रेस कर दी तो ये शॉर्टकट की यहाँ पे आ गई, आप देख सकते हो। अगर आप कोई शॉर्टकट की ऐसी प्रेस करो जो यहाँ पे नहीं आ रही है तो इसका मतलब वो शॉर्टकट की आप यूज नहीं कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे सेट कर दी कंट्रोल ऑल्ट ई, ठीक है, बस ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद जब भी आप कंट्रोल शिफ्ट ई प्रेस करोगे, यहाँ से इसको कंटिन्यू करना है, जब भी आप कंट्रोल ऑल्ट ई प्रेस करोगे, मैं प्रेस करता हूं कंट्रोल ऑल्ट ई, तो एक्सेल जो है हमारा ओपन होकर स्क्रीन पे आ जाएगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये tips & tricks आपके जरूर काम आएंगी। अगर आप बिगिनर्स हो तो इनका यूज करके आप definitely as a smart user work कर सकते हो। इस वीडियो को लाइक जरूर करें, हमारे इस चैनल deepak TechWorld को सब्सक्राइब करके जरूर जाएं। मिलता हूं अगले वीडियो में। थैंक यू दोस्तों, हैव अ नाइस डे, जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर।